ऐसे व्यक्तियों के घर में उल्लू पर सवार होकर आती है महालक्ष्मी और बहुत धन संपत्ति देती है। आपके कर्म से आपका लक्ष्मी का बहुत बड़ा जुड़ाव है। आज हम उसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे कि लक्ष्मी जी के चार वाहन होते हैं चतुर्भुजी लक्ष्मी जी के। पहला जो है गरुड़ वाहनी, दूसरा जो है गज वाहनी, तीसरा सिंह वाहनी, चौथा जो है अलुक वाहनी। आज हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं और आप किस कर्म को कर रहे हैं, आप अपने कर्म से पहचान सकते हैं कि आप धनवान बनने वाले हैं या नहीं, लक्ष्मी जी की कृपा आप पे होने वाली है या नहीं। आज हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं। लक्ष्मी जी जो हैं, जैसे कि हिंदू शास्त्रों में बताया गया है कि देवी महालक्ष्मी पराशक्ति है तथा देवी शक्तियों के मूल पार्वती है। महालक्ष्मी की कृपा मात्र से व्यक्ति वैभवमान हो जाता है और महालक्ष्मी समस्त संपत्तियों की अधिष्ठात्री श्री देवी शुद्ध सत्यमयी है। यानी कि इसके लिए आपको मांस मछली का सेवन थोड़ा बचना पड़ेगा, लेकिन यह भी देखना पड़ेगा आप किस रूप का पूजा कर रहे हैं। महालक्ष्मी जी मूलतः दो स्वरूप में आती है, पहला देवी के रूप में, दूसरा जो है लक्ष्मी के रूप में। दूसरे रूप में महालक्ष्मी श्री रूप में जानी जाती है, अर्थात धन रूप में। शास्त्रों में ऋषि मुनियों द्वारा उल्लू के गुणों महालक्ष्मी के व्यवहार की समानता बखान किया गया है। जिस प्रकार उल्लू के आने जाने से आहट तक नहीं होती है, उसी प्रकार धन रूपी लक्ष्मी के भी आने जाने से आपके घर में किसी को पता भी नहीं चलता है। उल्लू की सवारी का धार्मिक अर्थ यह है कि धार्मिक शास्त्रों में लक्ष्मी जी के वाहन को चार भेद बताए गए हैं। चतुर्भुजी वाहनी लक्ष्मी जी, जैसे कि मैंने बताया, पहला गरुड़ लक्ष्मी, दूसरा गजलक्ष्मी, तीसरा सिंह लक्ष्मी, चौथा जो है उल्लू वाहनी, यानी कि उल्लू का वाहन भी लक्ष्मी जी करते हैं। लक्ष्मी जी जब गरुड़ पर सवार होकर आते हैं तो वो भगवान विष्णु के साथ आते हैं और वो आकाश में भ्रमण करते हैं इस वक्त, यानी कि गरुड़ के साथ में अगर उन रूप का अगर आराधना करते हैं तो ये सर्वत मतलब कि सब दिन तक वो पैसा आपके साथ में टिका रहेगा। लक्ष्मी हर वक्त खड़ी होती है। थोड़ा सा भी अगर कर्म अच्छा नहीं किए, कर्म में थोड़ी सी जो है आपकी गलती हुई तो वो लक्ष्मी रुकेगा ही नहीं। लेकिन यहाँ पर जो है विष्णु रूप में जब आती है तो थोड़ी सी जो है टिकने की संभावना होती है। लक्ष्मी जब श्वेत हाथी प्रदान करके आती है तो वो धर्म लक्ष्मी कहलाती है। देखिए, जैसे हाथी समूह में रहता है, समाज के साथ में रहता है, उसी प्रकार जब इस प्रकार के कर्म करके जब आप भोजन अर्जित करते हैं, हाथों के समूह में रहकर जो है एकता बनाए रख, समाज में एकता बनाए रखते हैं, तो पारिवारिक धर्म का निर्वाह करते हैं। लक्ष्मी जी उस वक्त जो है गज लक्ष्मी पर सवार होकर आती है। तो ऐसा जो है वो लक्ष्मी जो है सिंह पर सवार होकर आती है। जब उस स्वरूप की पूजा करते हैं तो हम इसे कर्म लक्ष्मी कहते हैं। वो लक्ष्मी का अघोर स्वरूप है, जब व्यक्ति साम दाम दंड भेद नीति से पैसा कमाता है।
तब सिंह पर सवार व्यक्ति का उद्भवन होता है, लक्ष्मी का उद्भवन होता है। और चौथा जब है आप उल्लू वाहनी यानी कि उल्लू पर सवार होकर आती है, ये बहुत चंचल होती है, आती है और फिर चली जाती है। आप अपने घर में शाम को जो है दिया जरूर जलाइए घी का, लक्ष्मी जी की आराधना जरूर कीजिए। चाहे माँ भगवती की भी आराधना कर सकते हैं या लक्ष्मी जी की किसी भी रूप की आराधना कर सकते हैं। जैसे कि अगर श्री रूप और देवी में करेंगे तो उसमें 4 अष्टलक्ष्मी आती है, तो उनकी भी आराधना कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा काम करेगा आपके। अगर आप में कर्म में जैसे किसी को झूठ बोल के पैसा कमा रहे हैं तो पैसा टिकेगा ही नहीं। लेकिन कुछ स्वरूप हैं जिनकी पूजा हमें करना चाहिए। इसमें आपको क्या समझ में आया, क्या समझ में नहीं आया, ये आप कमेंट में लिखिए। अगर आप कर्म कर रहे हैं और पैसे नहीं आ रहे हैं तो आप अपने डेट ऑफ बर्थ में देखिए कि आपके लाभेश और धर्मेश में, लाभेश, धर्मेश और कर्मेश में कौन कौन सा ग्रह स्थित है। आज हम उसी के बारे में बात करेंगे और किए हैं तो आप नीचे कमेंट में जरूर लिखिए। हम मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ में। बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आप numerology सीखना चाहते हैं, अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं, यदि आप वास्तु सीखना चाहते हैं।